नमस्कार दोस्तों, तो आपका पुनः एक बार स्वागत है एरा संस्थान के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। आई होप सब अच्छे होंगे। और आपने जो चार फेब को जो कृषि पर्यवेक्षक का जो पेपर दिया था वो सभी का अच्छा गया होगा। तो जो सभी दोस्तों को बेसब्री से इंतजार था कि जो चार फरवरी को जो अपन ने कृषि पर्यवेक्षक की जो एग्जाम दी थी उसकी आंसर की डिक्लेयर नहीं की गई थी, ठीक है। उसकी आंसर की अब डिक्लेयर की गई है ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो उसके बारे में अपन आज चर्चा करेंगे कि जो ऑफिशियल वेबसाइट पर जो आंसर की गई दी गई है उसके बारे में अपन आपको एनालिसिस के साथ प्रोवाइड कराऊँगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपका पेपर अच्छा गया होगा और जो मैं आपको आंसर की प्रोवाइड करवा रहा हूँ वो सभी के क्वेश्चन अच्छे अच्छे होने चाहिए, मतलब प्लस में जाने चाहिए, आप नेगेटिव कभी भी नहीं जाने चाहिए, ठीक है। तो चलते हैं अपन माँ शारदे के आशीर्वाद से आज के सेशन को। और सभी दोस्तों से एक बार रिक्वेस्ट है कि आप जो पेपर एनालिसिस करने के बाद में क्या करना, आपको सीधे जाना है अपने कमेंट बॉक्स में और जितने भी आपके क्वेश्चन सही हुए हैं वो आप राइट का इतने हुए हैं और रॉन्ग इतने हुए हैं, ठीक है। उसके बाद में अपन एनालिसिस भी बनाएँगे कि जो आपकी इतने कट ऑफ जाएगी, ठीक है, इतने पर आपको सेलेक्ट हो जाओगे या फिर नहीं हो पाओगे, ठीक है। तो वीडियो देखने के बाद में जरूर कमेंट बॉक्स में छापना कि मेरे इतने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं और इतने क्वेश्चन रॉन्ग हो रहे हैं, ठीक है। तो एक बार सेशन सभी दोस्तों के पास शेयर कर दे, अपने आपके जितने भी फ्रेंड सर्कल के अंदर जो ने कृषि पर्यवेक्षक का पेपर दिया है उनके पास सभी के पास एक बार शेयर कर दे, ठीक है। अब चलते हैं अपन माँ शारदे के आशीर्वाद से। अब जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है ये रहा, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, ये रहा, ठीक है। अब फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, यदि आप किसी डेयरी गाय जिसका बछड़ा 36 घंटे पहले पैदा हुआ है और उस गाय का ए दे रखा है आपको तापमान और उत्तेजना बढ़ी हुई है, कठोर और अस्थिर चाल है, अपना सिर पीछे की ओर मोड़कर उधर की ओर देखते हुए बैठी है, तो आप निम्न में से कौन से उपाय अपनाएँगे? आपको जो ये क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है, गाय का, तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा रूल अपनाना चाहिए आपको। तो इसके अंदर जो आंसर आएगा आपके फर्स्ट के अंदर, फर्स्ट के अंदर थर्ड आंसर आएगा। थर्ड क्या है, हर थन के चौथाई भाग को हवा से फुलाना और बंधे हुए चूचकों के साथ मालिश करना। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट की तरफ।
अब आपका जो सेकंड क्वेश्चन है वो है, जल अपरदन के प्रकारों को उनके प्रभावों के आरोही क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। ठीक है, क्या कह रहा है क्वेश्चन? जल अपरदन के प्रकारों को उनके प्रभावों के आरोही क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। तो इसके अंदर जो आपका आएगा वो है बी। कौन सा है? बी। पहले तो आएगा इसके अंदर परत अपरदन, फिर रिल अपरदन, फिर आएगा अवनालिका। ठीक है, क्या आएगा? परत, रिल और अवनालिका, ये अवरोही क्रम है। ठीक है, इसके बाद में अपन तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सॉरी, इसके अंदर जो आपका ये तीसरा क्वेश्चन है ना, ये यहाँ पे ना आएगा आपका, ये तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे टिक। ठीक है, इसमें मतलब दूसरा, तीसरा और चौथा, इसमें दूसरा, तीसरा और चौथा तीनों आएँगे। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर। अब तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। तीसरा क्वेश्चन है, हवा की अनुपस्थिति में किसी भी हरित पौधे के किण्वन द्वारा बने उत्पादों को कहते हैं अपन, क्या कहते हैं बताइए आप? हवा की अनुपस्थिति में किसी भी हरित पौधे के किण्वन द्वारा बने उत्पादों को अपन क्या कहते हैं? साइलेज कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? Silage. B option is the right answer. अब चौथे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चौथा क्वेश्चन क्या है आपका? निम्न में से किसको रिबोफ्लेविन की प्रचुर मात्रा वाला स्रोत माना जाता है? क्या कह रहा है क्वेश्चन? निम्न में से किसको रिबोफ्लेविन की प्रचुर मात्रा वाला स्रोत माना जाता है? किसको माना जाता है? बेल को माना जाता है। B option is the right answer. ठीक है, अब पांचवा क्वेश्चन आपका है, पांचवा क्वेश्चन क्या कह रहा है? सिंचाई योजना निम्न में से किसका विवरण देती है? जो आपकी सिंचाई योजना है वो किसका विवरण देती है वो आपको बताना है। ठीक है, इसके अंदर आएगा आपका तीसरा, कौन सा आएगा? तीसरा, केवल एक और दो। बोले तो फसल में कितना पानी देना है और फसल में पानी देने की आवश्यकता कब है। अपने को एक तो क्या देखना है कि जो फसलों को जो पानी की आवश्यकता होती है वो कब होती है एक तो, ठीक है, और फसलों को कितने पानी की रिक्वायरमेंट है ये देखते हैं अपन। ठीक है, अब छठवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। ठीक है, सॉरी, ठीक है हो गया, थोड़ी मिस्टेक हो गई, एक मिनट।
ठीक है, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका छठवां क्वेश्चन है, ठीक है, सॉरी, छठा क्वेश्चन आपका है, निम्न में से कौन सी प्रजाति के दूध में उच्च वसा मात्रा होती है? आपको बताना है कि जो आपकी जो प्रजाति है, ठीक है, चार आपको प्रजातियां दे रखी है, ऊंट की, बकरी की, गाय की और भैंस की, ठीक है। उनमें से उच्च वसा मात्रा मतलब दूध, किसके दूध के अंदर उच्च वसा की मात्रा पाई जाती है? तो किसके दूध में पाई जाती है? भैंस के दूध के अंदर पाई जाती है। अब चलते हैं अपन सातवां क्वेश्चन आपका है, टीकाकरण द्वारा कौन से रोग की रोकथाम की जा सकती है? जो आपका टीकाकरण होता है उसके द्वारा कौन से रोग की अपन रोकथाम कर सकते हैं? मतलब बोले तो टीका के द्वारा अपन कौन से रोगों को या रोगों से बचाया जा सकता है? तो बताना है आपको, इसके अंदर आएगा ब्लैक क्वार्टर से। अपन जब ब्लैक क्वार्टर हो जाए, ठीक है, पशुओं के अंदर, तो अपने को क्या करना चाहिए, उसके अंदर टीकाकरण करना चाहिए, ठीक है। अब सात क्वेश्चन अपने पास कंप्लीट हो गए, आगे चलते हैं। आठवां क्वेश्चन है आपका, आठवां क्वेश्चन कौन सा है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन कुकुट हैजा के संदर्भ में उचित नहीं है? ठीक है, कौन सा है आपको बताना है इसके अंदर। तो आठवें के अंदर आएगा आपकी डी ऑप्शन, केवल चार। बोले तो ये विषाणु द्वारा होता है। जो आपका कुकुट हैजा संदर्भ होता है वो किसके द्वारा होता है? केवल विषाणु के द्वारा ही होता है, ठीक है। आठ क्वेश्चन अपने पास कंप्लीट हो गए। अब नौवां क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा बिश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक है? निम्न में से कौन बिश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक है? आपको बताना है। आठ नौवां क्वेश्चन है ना, नौवें क्वेश्चन के अंदर आएगा आपके जम्बेश्वर जी। कौन सा आएगा? जम्बेश्वर जी। जो अब की बार कृषि पर्यवेक्षक का जो पेपर लगा है उसके अंदर ना तो सीरीज आई है आपकी, और जो आपके क्वेश्चन आते थे पहले एग्रीकल्चर के, फिर जीके के, फिर हिंदी के, ऐसे आते थे। अब की बार सीरीज वाइज नहीं आए या सिस्टमेटिक नहीं आए, सभी को मिक्स कर दिया, एग्रीकल्चर का, हिंदी का और जीके का, सभी को मिक्स कर दिया गया, ठीक है। इसके बाद में दसवां क्वेश्चन आपका है, दसवें क्वेश्चन में है, निम्न में से कौन सी फसलें नींबू वंश स्पीसीज से संबंधित है? ठीक है, ये बताना है आपको कौन कौन सी है आपकी। एक तो है बी ऑप्शन आएगा इसके अंदर एक और दो और चार। बोले तो एक तो आपकी छोटा संतरा आ गया, मीठी संतरा आ गई, ठीक है, और एक किन्नू आ गया, ठीक है, वन, टू और फोर। इसके अंदर जो तीसरी आपकी कटहल है वो आपके नींबू वंश की स्पीसीज के अंतर्गत नहीं आती, ठीक है। ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। ग्यारहवें क्वेश्चन में है आपके, किसने जैसलमेर में पाँच पटवा हवेली बनवाई? आपको बताना है कि जो जैसलमेर है उसके अंदर पाँच जो पटवों की जो हवेली बनाई गई है वो किसके द्वारा बनाई गई है? वो किसके द्वारा बनाई गई है आपको बताना है, गुमान चंद के द्वारा। किसके द्वारा? गुमान चंद के द्वारा बनाई गई है। बारहवां क्वेश्चन आपका है, बारहवां क्वेश्चन कौन सा है आपका? बारहवां क्वेश्चन के अंदर आपको सुमेलित करना है, ठीक है। तो सुमेलित बारहवें क्वेश्चन के अंदर आएगा आपके डी, कौन सा आएगा? डी। अब आपको मैं सुमेलित करा देता हूं। इसके अंदर आम का जो पार्श्व कलम रोपण द्वारा, ठीक है, दूसरे से। इसके बाद में बात करें अपन अंगूर की, तो अंगूर किससे आएगा? दृढ़ काष्ठ कर्तन, ठीक है, चौथे से। इसके बाद में सी है आपकी पपीता है, पपीता के अंदर कौन से? बीज के द्वारा। पपीता के अंदर जो प्रवर्धन होता है वो किसके द्वारा होता है? बीज के द्वारा होता है। अब जो आपका अमरूद होता है वो किसके द्वारा होता है? वायु प्रतन तथा मुकुलन के द्वारा, ठीक है। ये अपने बारह क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं अपन। तेरहवा क्वेश्चन आपका है, राजस्थान में किस क्षेत्र में सुंदर कांति जोशी पुरस्कार दिया जाता है? राजस्थान में किस क्षेत्र में कांति पुरस्कार दिया जाता है? तो किसमें दिया जाता है आपके? बी, बोले तो महिला क्रिकेट में, महिला क्रिकेट में। अब चौदह क्वेश्चन आपका है, सुमिलित करना है, ठीक है। चौदह क्वेश्चन के अंदर आएगा फ़र्स्ट ऑप्शन, बोले तो आपको मिला देता हूं मैं पहले। जो आपका ए है वो तो गणेश विनायक से संबंधित है, ठीक है। अब जो आपका ये है वो है चौथे से, ठीक है, सहाकार से। अब जो इंद्र है, इंद्र किससे है आपका? इंद्र है आपका फर्स्ट से, पुरंदर, पुरंदर से है। और जो आपका गर्दभ है वो तीसरे से है, ठीक है। अब चौदह क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, पंद्रह क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं अपन, ठीक है। पंद्रह क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से भूतकाल को प्रकट करने वाले वाक्यों की पहचान कीजिए। तो इसमें कौन सा आएगा? तुमने सी आएगा इसमें, केवल तीन और चार, मतलब इसके अंदर तुमने गाया होगा, उसने मुरारी को मारा था, उसने मुरारी को मारा था और तुमने गाया होगा। सोलह क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। सोलह क्वेश्चन में आएगा आपके ए ऑप्शन, बोले तो ये वाला, ठीक है। अब आगे चलते हैं अपन, फटाफट से करवा देता हूँ। सत्रहवें क्वेश्चन के अंतर्गत आएगा आपके, सत्रह क्वेश्चन के अंदर आएगा आपके सी ऑप्शन, ठीक है।
निम्नलिखित में से कौन सी डेयरी उत्पादन को बनाने के लिए रेनेट का उपयोग किया जाता है? तो किसका? चीज़ का या पनीर का, ठीक है। इसके बाद में अठारहवें क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं अपन। अठारहवें क्वेश्चन आपका है, ए ऑप्शन आएगा इसमें, गिर, ठीक है। क्वेश्चन है आपका, बाहर निकला हुआ चौड़ा और लंबा मस्तक, ये इसके जो विशेषता है कि जो आपकी गाय है इनमें से जो लक्षण है या विशेषता है वो कौन सी नस्ल के अंदर पाई जाती है? बाहर निकला हुआ थोड़ा वह लंबा मस्तक, मतलब जो गाय का जो मस्तिष्क होता है वो थोड़ा बाहर निकला होता है और लंबा होता है, ठीक है। वो किसके अंदर पाया जाता है? गिर गाय के अंदर पाया जाता है। आगे की तरफ़ मुड़े हुए निलंबी कान होते हैं उसके सफ़ेद रंग जिस पर समूचे शरीर पर गाढ़े लाल या चाकलेटी पूरे भूरे रंग के धब्बे विपरीत होते हैं, ठीक है। इसके अंदर गिर आएगा। इसके बाद में उन्नीसवां क्वेश्चन आपका है। उन्नीसवें क्वेश्चन के अंतर्गत अपने को फिर से मिलान करना पड़ेगा। तो इसके अंदर डी ऑप्शन आएगा आपके। अब डी के अंदर आपको पहले से आपको तीसरा, पहले से तीसरे से मिलाना है, ठीक है। तीसरे से मिला दिया आप। इसके बाद में आपको क्या करना है, दूसरे को चौथे से मिलाना है। किसको? दूसरे को चौथे से मिलाना है। अब जो तीसरा है इसको किससे मिलाना है? फ़र्स्ट से मिलाना है। किससे मिलाना है? फ़र्स्ट से मिलाना है। और जो चौथा है उसको सेकंड से मिलाना है। तो इसके अंदर right answer is the fourth, ठीक है। इसके बाद में चलते हैं अपन आगे। ये कितने क्वेश्चन हो गए? उन्नीस क्वेश्चन हो गए। बीसवां क्वेश्चन के अंतर्गत आएगा अपने पास। बीसवें क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। बीसवें में आएगा आपके ए, बोले तो मृदा गठन का यांत्रिक जो विश्लेषण होता है वो स्टोक का नियम पर आधारित होता है। इक्कीसवें क्वेश्चन के अंतर्गत आएगा अपने सी, बोले तो पर शाखाएँ वाणिज्यिक स्तर पर खजूर के पेड़ों को निम्न में से किसके द्वारा परिवर्धित किया जाता है? मतलब जो आपका जो खजूर का प्लांट होता है उसको प्रवर्धन किसके द्वारा किया जाता है या प्रवर्धित किसके द्वारा किया जाता है, तो वो आपकी शाखाएँ होती है, ठीक है, उनके द्वारा किया जाता है। अब अपन बाईसवें क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। बाईसवें क्वेश्चन के अंतर्गत आएगा आपके डी ऑप्शन, बोले तो चार और पांच, चार और पांच में सस्य और वायु। निम्नलिखित में से अग्नि शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ठीक है। इसमें क्या पूछा है कि अग्नि का पर्यायवाची नहीं है, तो आपका जो सस्य है वो भी नहीं है और वायु है वो भी नहीं है। और जो आपके तीनों है, अनल है, दव है और कर्षाणु है, वो तीनों शब्द पर्यायवाची है अग्नि के, ठीक है। इसके बाद में तेईसवें क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। तेईसवें क्वेश्चन के अंतर्गत आएगा आपके ए ऑप्शन। अब ए का आपको मिलान कर देता हूं। ये यूरिया है, छियालीस परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है इसके अंतर्गत। इसके बाद में जो आपका बी है इसके अंतर्गत सोलह परसेंट पाई जाती है सोडियम नाइट्रेट के अंदर। जो आपका सी है इसके अंतर्गत जो आपका ज़ीरो ओ सोलह बारह है उसके अंतर्गत क्या पाई जाती है, ज़ीरो परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है। और जो डाई अमोनिया फास्फेट है उसके अंतर्गत आपकी कितने, चौथा ऑप्शन मतलब अट्ठारह परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है, ठीक है। चौबीसवें क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। चौबीसवें क्वेश्चन का क्या है आपका, सूची को सुमेलित करना अपने को, ठीक है। तो इसके अंदर आएगा आपके चॉइस क्वेश्चन के अंतर्गत बीस, ठीक है। अब बीसवें में क्या है, एक तो दे रखा है आपको तीसरे से, क्या है, सिरोही, बकरी की किसकी नस्ल है, सिरोही की है, ठीक है। अब इसके बाद में जो भेड़ दे रखी है वो भेड़ किसकी आएगी, ये कौन सा क्वेश्चन है, चौबीसवां क्वेश्चन है ना। चौबीसवें क्वेश्चन के अब जो बी है भेड़ किसकी है, पुगल की। अब जो आपकी गाय है वो गाय किसकी है, मालवी की, गाय मालवी हो गई। और जो ऊंट है वो गोमंती नस्ल का है, ठीक है। अब पच्चीसवें क्वेश्चन के अंतर्गत चलते हैं। पच्चीसवें क्वेश्चन में आएगा अपने सी, नवलखा झील कहाँ पर स्थित है, बीकानेर के अंतर्गत स्थित है। अब छब्बीसवें क्वेश्चन के अंतर्गत आएगा पेक्टिन, जेली बनाने के लिए जो अपन सबसे महत्वपूर्ण जो घटक होता है वो पेक्टिन होता है, ठीक है। इसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, कौन सा क्वेश्चन आपका, सत्ताईसवां क्वेश्चन, ठीक है। सत्ताईसवें क्वेश्चन में अपन चलते हैं। गाय के दूध प्राप्त होता है जो शाकाहारी आहार में की प्राप्ति का एक मात्र जंतु स्रोत है। कौन सा क्वेश्चन अपना, सत्ताईसवां क्वेश्चन है। सत्ताईसवें के अंदर आएगा बी, केवल दो, इसके अंदर प्रोटीन आएगा ओनली, ठीक है। अब आगे चलते हैं। ये इस जो आपका क्वेश्चन है, ठीक है, कौन सा, सत्ताईसवां क्वेश्चन, ये थोड़ा डिलीट होने के चांस है इसके अंतर्गत। अब अट्ठाईसवां क्वेश्चन जो है आपका, उसके अंतर्गत आएगा उत्तर दक्षिण, क्या आएगा, मवेशियों की जो ओसारे जो या बोले तो शेड की लंबाई जो दूरी अनुमूलकीय जो रखी जाती है वो किधर रखी जाती है, ज्यादातर उत्तर से दक्षिण की तरफ रखी जाती है। अब इसमें मिलान करते हैं अपन बी, ठीक है। अब इसके अंतर्गत आएगा फर्स्ट जो आपका ए दे रखा है वो अवयव भाव समास आ गया, ठीक है। अब बी दे रखा है उसके अंतर्गत तत्पुरुष समास आ गया, और जो दशानन है उसके अंदर कौन सा समास आ रहा है आपके, चौथा बहुब्रीहि समास, ठीक है, धनानन में। और जो लेन देन में है वो द्वंद्व समास आएगा आपके, ठीक है। उनतीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। तीसवा जो आपका क्वेश्चन है तीसवें में आएगा आपके बी ऑप्शन, ठीक है। आपको फटाफट कर देता हूँ, वीडियो काफी बड़ी हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद में आप मिला लेना इसको, या फिर मैं मिला देता हूँ। चावल को ओराइजा सेटाइवा हो गया, ठीक है। मूंगफली का कौन सा हो गया आपके, एरेकिस हाइपोजिया हो गया। गेहूं का ट्रिटिकम एस्टिवम हो गया। कपास का गोसिपियम हिर्सुटम हो गया, सॉरी, ठीक है। इकतीसवें क्वेश्चन के अंदर चलते हैं अपन, समिश्र उर्वरक का उदाहरण क्या है, किसका, समिश्र उर्वरक का उदाहरण क्या है, तो क्या है, एसएसपी, सॉरी डीएपी है आपका, ठीक है। इसके बाद में अपन चलते हैं बत्तीसवें क्वेश्चन की तरफ। बत्तीसवां क्वेश्चन आपका है, फटाफट से करवा देता हूँ। बत्तीसवें क्वेश्चन के अंतर्गत आएगा आपके बी ऑप्शन, बोले तो अब जो फर्स्ट के अंतर्गत आएगा आपके तीसरा परनाम आएगा। जो अचलगढ़ है वो कहाँ पर है, परमार में है। जो दिलवाड़ा है वो कहाँ पर स्थित है आपका, सॉरी परमार में है और जो दूसरा चौथे से ठीक है जो आपका एकलिंगी आएगा वो है मेवाड़ से है, महावीर जो आएगा गुज्जर प्रतिहार से है, ठीक है। इसके बाद में अपन चलते हैं तैतीसवें क्वेश्चन की तरफ़। जो आपका तैतीसवां क्वेश्चन है, तैतीसवें क्वेश्चन में आएगा ए ऑप्शन, ठीक है। अब ए ऑप्शन को अपन मिला देते हैं, एक वो बिसलपुर है जो बनास से है, ठीक है, और जो चौथी है आपकी, ठीक है, इसको अपन जो अरवार है वो किससे है, खारी से है। जवाहर सागर है, जवाहर सागर किससे है, चंबल से, और जो आपका मेजा है वो किससे है, कोठारी से है, ठीक है, कोठारी से मिला देते हैं। इसके बाद बाद में चारे की लागत दूध उत्पादन लागत के कितनी परसेंटाइल होती है, तो कितनी परसेंटाइल होती है आपके, साठ से सत्तर परसेंटाइल होती है। इसके बाद में जो आपका पैंतीसवां क्वेश्चन है, पैंतीसवें क्वेश्चन में क्या आएगा, डिंडोल बस्ती राजस्थान में किस स्थान पर अनार का उत्कृष्टता केंद्र, जो अनार का उत्कृष्टता केंद्र है वो कहाँ पर स्थित है, डिंडोल बस्ती के अंतर अंदर स्थित है। पिसुओं के द्वारा कौन से रोग का संचरण होता है, पिसुओं के द्वारा कौन से रोग का संचरण होता है, तो कौन से रोग का होता है आपके, बेबेसियोसिस, किसका होता है, बेबियोसिस का होता है। केसरी सिंह बारहट का जन्म किस स्थान पर हुआ था, तो किस स्थान पर हुआ था आपके, शाहपुरा के अंदर स्थित, वो सॉरी किस स्थान पर होता जो जन्म है, ठीक है, बारहट का, बारहट का जन्म कहाँ पर हुआ था, शाहपुरा के अंतर्गत हुआ था। इसके बाद में है अड़तीसवां क्वेश्चन है, अड़तीसवें क्वेश्चन में क्या आएगा आपके, जो दूध का जो दोहन होता है वो कितने मिनट में, छह से सात मिनट पर अपने को कर लेना चाहिए, मतलब उपयुक्त टाइम या फिर अच्छा टाइम तो यही रहता है कि अपन जो गायों का दूध निकालते हैं, भैंसों का जो दूध निकालते हैं, दोहन करते हैं, वो अपने को छह से सात मिनट के अंतर्गत कर लेना चाहिए, ठीक है। अब उनचालीसवां क्वेश्चन है, स्लिकिंग एक प्रजनक अवस्था है जिसे फ़सल में देखा जा सकता है, तो कौन सी फ़सल में देखा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही शॉर्ट या स्वीट बोल सकते हैं, वो किसका है, मक्का के अंदर। सिल्किंग वो मलका के, मक्का की फ़सल के अंतर्गत ही तो अपन करते हैं, ठीक है। चालीसवां क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से क्या अंबिका दत्त व्यास द्वारा लिखित नहीं है, ठीक है। चालीसवें क्वेश्चन के अंदर क्या आएगा आपके, विजयपाल रासो, ठीक है। इसके बाद में इकतालीसवां क्वेश्चन है आपका, फलीदार बीजों में क्षति का त्वरित आकलन करने के लिए फेरिक क्लोराइड परीक्षण किया जाता है, किसके द्वारा, यांत्रिक, ठीक है। थोड़ा जल्दी चलते हैं अपन, बयालीसवें क्वेश्चन में आएगा आपके ए ऑप्शन, ठीक है, कथन स्पष्ट और दोनों सही, मतलब ठीक है। इसके बाद में तैयलीसवें क्वेश्चन में आएगा आपके डी ऑप्शन, बोले तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो दो मिमी से अधिक। जो चिकनी मिट्टी होती है, उसके कणों का जो व्यास होता है, वो कितना होता है? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो दो से अधिक होता है। इसके बाद में है पूसा प्रगति का एक प्रमुख प्रकार है। जो आपकी पूसा प्रगति है, उसका प्रमुख प्रकार कौन सा है आपका? कौन सा है? उद्यान मटर, ठीक है। पैंतालीसवां क्वेश्चन आपके हैं, डी ऑप्शन आएगा इसके अंतर्गत, ठीक है, ये आप मिला लेना, ठीक है। इसके बाद में क्योंकि वीडियो काफी बड़ी हो जाएगी, छियालीस में आएगा आपके सी, ठीक है, कितने? बारह, ठीक है। इसके बाद में अमेरिकन जो आपका वर्ग है उसके अंदर पूछा आपको मर्दा को कोटि में वर्गित, कितने कोटि में? बारह के अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है, क्लासिफिकेशन किया गया है इसका। सैतालीसवें क्वेश्चन में आपके आएगा ए, ठीक है, आप मिला लेना इसको, ठीक है। फ़र्स्ट के अंदर आपको थर्ड मिलाना है, ठीक है, बी के अंदर आपको चौथा मिलाना है, सी के अंदर फ़र्स्ट मिलाना है, डी के अंदर दूसरा मिलाना है, ठीक है। इसके बाद में अड़तालीसवें क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। अड़तालीसवें क्वेश्चन में आएगा आपके क्या आएगा? सी ऑप्शन, दो और चार दोनों, ठीक है। उनचासवें क्वेश्चन में आएगा आपके सी, ठीक है, मिला लेना इसको भी। इसके बाद में पचासवां जो क्वेश्चन है उसके अंतर्गत आएगा आपके बी आएगा, ठीक है, क्या आएगा? बी आ जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा। इसके बाद में चलते हैं, सॉरी यहाँ पे नहीं, यहाँ पे ये बी हो जाएगा। इसके बाद में अपन चलते हैं इक्यानवे क्वेश्चन। इक्यानवे क्वेश्चन आपका है, खेत रहना मुहावरे का सही अर्थ है, शहीद होना, ठीक है। इसके बाद में बावनवा जो क्वेश्चन है, अमरूद के लिए निम्न में से क्या सही नहीं है? बाईसवां क्वेश्चन, सॉरी बावनवा क्वेश्चन क्या है, अमरूद के लिए निम्न में से कौन सा सही नहीं है? ठीक है, तो कौन सा सही नहीं है? मुरझान, ठीक है, जो आपका मुरझान रोग हो जाता है इसके अंदर सबसे ज्यादा किसमें होता है? अमरूद के प्लांट में होता है, ठीक है। इसके बाद में तिरपन जो क्वेश्चन है, किसी आदर्श स्क्वेश में फलों के गुद्दे या रस की न्यूनतम सांद्रता कितनी होनी चाहिए, आपको बतानी है, तो कितनी होनी चाहिए? पच्चीस परसेंट होनी चाहिए। अब जो आपका चौवनवा क्वेश्चन है वो है मिलाना है, तो चौवनवें क्वेश्चन को आप मिला लेना, इसके अंदर डी ऑप्शन आएगा, फ़र्स्ट के अंदर थर्ड आएगा, बी के अंदर फ़र्स्ट आएगा, सी के अंदर फोर्थ आएगा और डी के अंदर दूसरा आएगा। अब जो पानी पानी होने का अर्थ है, मुहावरे का अर्थ, पानी पानी होना मुहावरे का क्या अर्थ होगा? तो वह बहुत लज्जित होना। छप्पनवा क्वेश्चन है, छप्पनवे के अंदर आएगा आपके रक्त स्रावित पूर्ति जीवर रखता, ठीक है। अब छप्पनवा क्वेश्चन है, ठीक है, सॉरी सत्तावनवा क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। सत्तानवे जो आपका सत्तावनवा क्वेश्चन है उसके अंदर सी ऑप्शन आएगा, ठीक है, मिला लेना आप। इसके बाद में अट्ठानवे जो अट्ठावन क्वेश्चन है उसमें है आपके अट्ठावन नंबर क्वेश्चन में है बी, ठीक है, इसको भी मिला लेना।
उनसठवें में है आपके ए ऑप्शन, ठीक है, कवक, ठीक है, कवक मूल बड़े पौधों के लिए मूल तंत्र और मूल तंत्र कवक के बीच सहजीवी संबंध रहता है आपके, ठीक है। साठवें के क्वेश्चन है उसके अंतर्गत आएगा आपके डी ऑप्शन, ठीक है, इनको मिला लेना आप, क्योंकि मिलाने में काफी टाइम लगेगा, आपको मैं बता देता हूँ। इकसठवें क्वेश्चन में आएगा आपके ए, ठीक है, इसको भी मिलाना पड़ेगा, नहीं केवल बात ही करना, ठीक है, मुहावरा है। इसके बाद में है आपके बासठवां क्वेश्चन है, उसमें दे रखा है ए, इसको भी मिलाना पड़ेगा आपको, ठीक है। इसके बाद में चलते हैं अपन कौन सा क्वेश्चन, तिरसठवें क्वेश्चन की तरफ। तिरसठवां क्वेश्चन में आएगा आपके चारों आएँगे इसमें, ठीक है। ये हो गया अपना बीजामृत से बनता है, बीजामृत से क्या बनता है आपका बताना आपको। तिरसठ हो गया, ये कौन सा क्वेश्चन आ गया, चौसठवां इधर आ रहा है, हाँ ये आएगा चौथा, ये इस बीजामृत से बनता है, ठीक है। चौसठवां क्वेश्चन में आएगा आपके, चौसठवें क्वेश्चन में आपके हैं ए बागोर, ठीक है। उसके बाद में आपका पैंसठवां क्वेश्चन है, इसको भी मिलाना है तो इसमें आएगा आपके सी आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद में है आपके राजस्थान में निम्न में से कौन सी फसल उगाने के लिए नारकोटिक्स विभाग से अनुमति लेने की आवश्यकता होती है? तो कौन से विभाग से अपने को अनुमति लेने की आवश्यकता होती है आपके पेपेवर सोमनीफेरम। इसके बाद में है निम्नलिखित में से किस फसल की फसल लवणीय तथा सोडीय मृदा में उगाने के लिए होती है? तो कौन सी है? आम, ठीक है। इसके बाद में चलते हैं अपन अड़सठवां है आपका, निम्नलिखित में से किसने राजस्थानी भाषा में साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2023 प्राप्त किया है? तो बताइए आप अड़सठवें क्वेश्चन में कौन सा आएगा आपके? देवीलाल महिया, ठीक है। उनहत्तरवां जो आपका क्वेश्चन है उसके अंतर्गत आएगा आपके बी ऑप्शन, आप सम्मिलित कर लेना इनको, ठीक है। इसके बाद में सत्तरवा जो क्वेश्चन है सत्तर नंबर का, सत्तर में आएगा आपके कोल फसलों में से निम्न में से सम्मिलित है, तो जो इसके अंदर आएगा आपके बी ऑप्शन, जो फूल गोभी अभी आएगी आप कोल फसलों में, और आपकी जो पत्ता गोभी है वो भी कोल फसलों के अंतर्गत आती है। इसके बाद में फिर से इकहत्तरवा जो क्वेश्चन आपको मैचिंग का आ गया, तो इसमें आएगा आप डी, ठीक है।
डी के अकॉर्डिंग आप मिला लेना। बेहतरवा जो क्वेश्चन है आपके उसमें आएगा राजस्थान का कौन सा शहर मेहंदी नगरी कहलाता है? तो कौन सा कहलाता है? सोजत जो आपका नगर है राजस्थान में, कौन सा शहर जो आपका राजस्थान के अंदर एक जो शहर है सोजत, वो मेहंदी नगर के नाम से जाना जाता है या कहलाता है। इसके बाद में तिहत्तर जो नंबर का क्वेश्चन है उसके उसमें भी आपको मिलाना पड़ेगा, ठीक है। तिहत्तरवा जो क्वेश्चन है उसमें आएगा आपके सी ऑप्शन, इसमें चारों आएंगे, रोपण भी आएगी, सिल्किंग भी आएगी, गुच्छे बनाने भी आएगा, शारीरिक क्रियात्मक परिपक्वन भी आएगा। इसके बाद में जो चौहत्तरवा क्वेश्चन है उसके अंतर्गत आएगा आपके बी, मुझे आपके साथ चलना है, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तूफान आने का संदेह है, मतलब आने का संदेह है। मैंने मेरी कलम मेज पर रखी थी, मतलब रखा नहीं रखी थी। देश में सर्वस्व शांति होनी चाहिए, अनुरूप प्रश्न है, तो मतलब मुझे आपके साथ चलना है, बस ये राइट है, शुद्ध वाक्य है बोले तो। पिछहत्तरवा जो क्वेश्चन आपका है, पिछहत्तरवें क्वेश्चन में आपके आएगा सही वाक्य विकल्प का चयन करना है, तो पिछहत्तर में आपके आएगा वास्तविक स्थिति का पता चलना, ठीक है। छिहत्तरवें में आपके हैं अंक का अनेकार्थी शब्द नहीं है, आंख नहीं है इसका, ठीक है। इसके बाद में छिहत्तर क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। सतहत्तरवा जो आपका क्वेश्चन है, सतहत्तरवें क्वेश्चन में आपके आएगा सी कैलाश सांखला। इसके बाद में अठहत्तरवा जो क्वेश्चन है आपके, अठहत्तरवें क्वेश्चन में क्या है, कैक्टस बोले तो नागफली पौधों को वर्गीकृत किया गया है, किसमें, मरुद्भिद में किया गया है। इसके बाद में जो आपका गुणियासी क्वेश्चन है, ठीक है, गुणवासी क्वेश्चन में आपके आएगा बी, ठीक है। बी के अकॉर्डिंग आप मिला लेना, सुमेलित कर लेना, ठीक है। अस्सी जो क्वेश्चन है उसके अंदर आएगा आपके बी, दो बटा तीन या एक बटा तीन, ठीक है। जो इक्यासी नंबर का क्वेश्चन है उसमें है आपके राजस्थान सरकार ने किस देश के साथ पर्यटन की प्रोन्नति के लिए अनुबंध किया है, सिंगापुर के साथ, ठीक है। इसके बाद में जो बयासी जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र धनिये का व्यापक व्यापक स्तर पर उत्पादन प्राप्त करता है, तो कौन सा करता है आपका कोटा, ठीक है। तिरासी जो क्वेश्चन है वो है आपका भारत में 2020-21 में प्रति व्यक्ति दूध की उपलब्धता मिलती है, तो कितनी मिलती है आपको, तिरासी क्वेश्चन में आएगा आपके डी ऑप्शन चार सौ चौवालीस, ठीक है।
थॉमसन सीडलेस निम्न में से किसकी किस्म है? बतानी आपको, तो किसकी है? अंगूर की, ठीक है। सहृदय शब्द का सही विलोम शब्द कौन सा होगा? बताइए आप, कौन सा होगा? हृदयहीन, ठीक है। इसके बाद में छियासीवा जो क्वेश्चन है, बीजों के विभिन्न वर्गों को उनके प्रारंभिक विकास से वितरण की अवस्थाओं तक क्रम में लिखे। तो केंद्रक बीज, ठीक है, इसके अंदर सॉरी ये नहीं आएगा, पहले जो ऑप्शन है केंद्रक बीज आएगा, ये मतलब क्रम में जचा हुआ है, केंद्रक बीज, प्रजनक बीज, आधार बीज और प्रमाणित बीज, ठीक है। इसके बाद में अपन चलते हैं सत्ताईस, जो सत्तासी नंबर का क्वेश्चन है। सत्तासी नंबर का क्वेश्चन क्या है? पेरा, पैराक्वाट को शाकनाशी के अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है, तो किसके अंतर्गत किया गया है? संकुचित के अंतर्गत, ठीक है। इसके बाद में अट्ठासी नंबर का क्वेश्चन, निम्न में से अपरवर्ती अपतरण नाशी का उदाहरण कौन सा है? कौन सा है? केवल ए, बोले तो ग्लाइफोसेट, ठीक है। इसके बाद में नवासी नंबर का क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी रचना महाराणा कुंभा द्वारा रचित नहीं है? कौन सी रचना महाराणा प्रताप, महाराणा कुंभा द्वारा रचित नहीं है, वो बतानी है आपको, ठीक है। तो कौन सी नहीं है? संगीत सार, ठीक है। नब्बे नंबर का जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस फसल को जल की अधिकतम आवश्यकता होती है? तो किसको होती है? सबसे ज्यादा चावल को होती है, वाटर यूज इफिशियंसी, ठीक है। इसके बाद में है, निम्नलिखित में से किस फसल के लिए पित्तशीरा मोज़ेक रोग पूर्णतया विनाशकारी होता है? तो किसके लिए होता है? पूर्णतया भिंडी के लिए होता है। इसके बाद में है आपका, उदयपुर की लड़ाई कब हुई? 1900 कब हुई थी? बानवा क्वेश्चन में आएगा आपकी सी ऑप्शन, 1680 के अंत में हुई थी, ठीक है। जैसलमेर का गुंडाराज पुस्तक का लेखक कौन है? तो कौन है आपका? सागरमल गोपा, ठीक है। चौरानवे नंबर का जो क्वेश्चन है वो है, पौधों में कौन सा तत्व अगतिशील होता है? पौधों में कौन सा पोषक तत्व है अगतिशील होता है? तो कौन सा होता है? डी, बोले तो वन टू और फोर, एन।
पी और के, ये कौन से होते हैं? अगतिल सॉरी अगतिशील पोषक तत्व होते हैं। इसके बाद में पिचानवे नंबर का जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संगीत के जयपुर घराने से संबंधित है? इसमें आएगा आपके डी ऑप्शन, मल्लिकार्जुन मसूद। छियानवे क्वेश्चन फिर से एक बार सुमेलित का आ गया, उसमें आएगा आपके बी ऑप्शन, जो आपका स्वतंत्रता है वो परतंत्र से है, और जो आपका स्वाधीन है वो है पराधीन से है, और जो आपका कृतज्ञ है वो किससे है? कृतधन से है। ईमानदारी है वो बेईमानी से है, ठीक है। ऐसे मिला लेना है आपको। इसके बाद में है आपके सत्तानवे क्वेश्चन, धान की फसल की अवस्थाओं को सही क्रम में व्यवस्थित करना है आपको। तो व्यवस्थित क्रम में तो पहले चौथी तीसरी, पहले तो आएगी आपकी बीजन, ठीक है, और प्रत्यारोपण दूसरे नंबर पर, और तीसरे नंबर पर तल शासन, चौथे नंबर पर पुष्प गुच्छन, ठीक है। सत्तानवे क्वेश्चन अपने कंप्लीट हो गए। अट्ठानवे क्वेश्चन हो गए आपके। अट्ठानवे क्वेश्चन है आपका सूची फिर से आपको एक बार फिर से मिलाना है, तो इसमें आएगा आपके डी ऑप्शन, ठीक है। फ़र्स्ट के अंदर आपका चौथा आएगा, बी के अंदर थर्ड आएगा, और सी के अंदर दूसरा आएगा, और डी के अंदर फ़र्स्ट आएगा। अब जो निन्यानवे नंबर का क्वेश्चन है, राजस्थान में प्रथम वन नीति को घोषणा कब हुई थी? तो कब हुई थी? 2010 के अंदर। सौ नंबर का क्वेश्चन है, हॉल ऑफ हीरोज JODHPUR के किस बाग में स्थित है? ठीक है, JODHPUR के कौन से बाग में स्थित है हॉल ऑफ हीरोज? तो कौन से बाग में स्थित है? मंडोर बाग में, जो मंडोर गार्डन है ना, वहाँ पर स्थित है। कौन क्या स्थित है? हॉल ऑफ हीरोज, ठीक है। तो जो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जो आंसर की थी वो आपको मैंने ऑनलाइन प्रोवाइड करवा दी है। तो आशा करता हूँ सभी दोस्तों के ज़्यादातर क्वेश्चन सही हुए होंगे, और मेरी यही उम्मीद है कि जो भी agriculturesupervisor की अच्छे से पेपर करके आए होंगे उनका पेपर अच्छा गया होगा, और मैं ये दुआ करता हूँ कि उनका सिलेक्शन जरूर होवे, और ऐसे ही आप अपनी तैयारी को मजबूत रखें और आगे बढ़ते रहिए ऐसे ही। तो अपन सेशन को समाप्त करते हैं, और एक बार आपको रिक्वेस्ट है कि आप सेशन को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और जो भी दोस्त इस चैनल पे नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देवे, ठीक है। और मेरे को कमेंट बॉक्स में जरूर छापे कि मेरे राइट क्वेश्चन इतने हुए, रॉन्ग क्वेश्चन इतने हुए, ठीक है। Thank you.